कि रूपिया ध्यान रखे किस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी वो सेक्षिक और शुक्मापक उदिश्यों के लिए इस यूटूब चैनल में प्राप्त किसी भी जानकारी को वितिय चला कानूनी चला या तो व्यक्तिगत चला के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए चैनल दूस्तो आज के दीन अगें क्रिप्तो मार्केट के अंदर ऐल्ड कोईन के अंदर 8% से लेके 15% तक अगें गिरावट में देखने को मिल रही है बड़े से बड़े अल्ट कोईन के अंदर एक ही दीन के अंदर 10 से 15 15 परशन तक गिराउट आई है लाएक याँ पे ठीटा की बात करेंगे, पॉलिकॉन मेटिक की बात करेंगे, जूपिटर की बात करेंगे, आप्टिमिजम की बात करेंगे, आर्बिटरम की बात करेंगे, डबलो कोईन की बात करेंगे, अंडव की बात करेंगे, नियो की बात करेंगे, फ्लोकी की बात एक्सेटरा जितने भी बड़े बड़े क्रिप्टो करंसी थे एक बार अगें 10-15 परशन तक करेक्शन लिये हैं अब एचीजे देखने के बाद कुछ लोग अब बोलना स्टार्ट किये हैं कि अल्ट कोई आगे नहीं बचने वाले हैं सारे के सारे अल्ट कोई जल्दी खत्म हो जाएंगे विटकोईन के अलावा कोई नहीं बचेगा बट यहां पर मैं आपको रिपलाई देना चाहूँगा कि मैं ऐसी बाते नहीं करूँगा कि 2030 के अंदर ये अल्ट कोई नहीं होगा उसके लिए हम नहीं बता सकते हैं कि 2030 तक कौन बज़ सकता है 2035 तक कौन बज़ सकता है 2040 तक कौन बज़ सकता है पर हाँ एक आइडिया लगा सकते हैं कि 2024, 2025 और 2026 के अंदर कौन सा अल्ड रेली कर सकते हैं उसके अंदर हम बात करेंगे तो पुराने जो altcoin है अच्छे से काम कर रहे थे और आज की दिन भी काम कर रहे हैं वो और नए जो प्रोजेक्स बड़े बड़े funding के साथ आये हैं बड़े बड़े VCs का backup है वो वाले प्रोजेक्स इस बार के rally के अंदर अच्छा घाजा rally करेंगी इस बार के bull run के अंदर अच के अंदर retail investor first है यहाँ पर कुछ coin है मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूं कि कितने डाउन आये है फिलाल यहाँ पर मैं थोड़े directly बात कर लू तो रीपल की बात करेंगे पुराना कोई ने 0.5 डोलर के उपर मिल रहा है डोज कोईन Elon Musk का लगातार सपोर्ट रेत है 0.13 के वाइट कोईन 79 डोलर के उपर trade कर रहा है ICP 11 डोलर के उपर trade कर रहा है Ethereum classic 25 डोलर के उपर trade कर रहा है कुछी टाइम पहले 40 पे था अभी 25 आया Aptos की बात करेंगे 7-8 डोलर के उपर trade कर रहा है Cosmos की बात करेंगे 8 डोलर के उपर trade कर रहा है Filecoin 5.5 डोलर के उपर trade Stealer 0.10 डोलर के उपर trade पर ne उसके बाद Optimism 2.44 डोलर के उपर trade कर रहा है fullest इस सभी जो नेम हमने देखें ये पुराने भी क्रिप्टो करन्सिया है और स्ट्रॉंग है और लगातार काम कर रहे हैं जितने भी नेम मैंने लिए आप नौट कर सकते हैं उनमें से कहीं भी इस सभी का मार्केट के बड़ा हैं जो कि रिस्क तो ही हैं कौन से प्रोजेक्ट में कब क्या हो जाए प्रशनली दोस्तो बार बार वोलाओं के आगे और गिरावटे आ सकती है जो शोट टम डरना नहीं है आप उपर्चुनिटी वेट कर रहे थे बड़ा सा बड़ा उपर्चुनिटी आ रहा है तो आप अल्ट्स को दीरे दीरे अक्लुमेंट अभी भी कर सकते हैं क्योंकि और डाउन आर सकते हैं चांज करने के बाद प्रिप्टो मार्केट बहुत ज्यादा रिस्की है जीतना रिवाड़ दिखता है ना उतना इसके अंदर रेस्क है दोस्तो अब मैं आपको नए कुछ को इन से दिखाता हूं जो कि काफी सारी क्रिप्तो करनसी अच्छी है अच्छे से काम कर र तो डिवायम रिलेटेट काफी सारे नहीं प्रोजेक्स जो आ रहे हैं तो डिवायम स्टेकर को एड्रोब मिलता है तो मैं दो-तीन फाइदे देखके डिवायम को रखता हूं और स्टेक भी करता हूं कैसे क्या प्रोसेस वह आ गए बताऊंगा अभी आप नोट कर सकते हैं 2.69 चार्ट देखे लो लग गया आते ही आठ नो डोलर के आसपास गया था यही डिवायम बाइनस के अंदर लिस्ट होआ था अभी चलाए 2.65 डोलर पार्ट में करना है मतलब अब तो अच्छा पार्ट भी दे सकते काफी डाउन आ गया लोग नो में खरीद सकते थे तो इसमें अब डर रहे हैं नेक्स्ट जो आएगा सोलाना बेस्ट है वो भी स्टेकिंग वाला है और दो तिन फाइदे हैं पाइथ 0.41 डोलर के उपर ट्रेड कर रहा हैं सोलाना एकोसिस्टम के अंदर औरकल का बेस्ट प्रोजेक्ट माना दाता है जिस तरीके से इथिर्यम के अंदर औरकल का बेस्ट प्रोजेक्ट चेनलिंग को माना दाता है उसी तरीके से सोलाना के अंदर पाइथ कोम ले सकते हैं नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट आएगा मान्टा लेटू एक नया ऐसा प्रोजेक्ट से जो कि कम सप्लाई के साथ एक अच्छा रिटन दे सकता है मान्टा प् गेमिंग का जो कि मैं एक ही प्रोजेक्स के उपर फोकस करवाऊंगा पुराने एक को आप जानते हैं एक जी इंफिनिटी एन गाला उसमें भी देख सकते हैं वो भी रिकवरी कर सकते हैं बट नए प्रोजेक्स इस बार कौन से हो सकते हैं उसमें आएगा पिक्सल 0.34 डोलर के देखने वाले हैं वो एक मीम कोईन है एक नया मीम कोईन है स्लॉफ जो कि काफी बार इस बार मैंने जिक्र किया है कि रिस्की तो हैं बट कुछ बड़े लोग हैं तो कुछ हो कि गेमिलिंग करने के लिए ही लेना है और अपने पोर्टफोलियो का आदा परसन भी इस जादा हो सकता है 0.26 डोलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है बस कुछ एक्जामपल मैंने आपको दिये बाकि आप लोग यहां पे जो प्रोजेक्स हैं आपके लिस्क के अंदर है अच्छे प्रोजेक्स उसके अंदर भी DCA कर सकते हैं अल्स एक बार के लिए तो रेली करेंगे लो